तो हे एवरीवन, वेलकम बैक. ये वाला पार्ट ना कुछ ज़्यादा ही ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। और अगर अभी तक आपने इस ड्रामे के स्टार्टिंग के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दिया करो यार, आप लोग तो लाइक करते नहीं हो, सीधा देख के बस एवे ही निकल लेते हो। तो चलो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हाँ बेल आइकन प्रेस करना तो बिल्कुल ही मत भूलना, बिकॉज वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और चलिए ये वाला पार्ट स्टार्ट कर दें। देन स्टार्टिंग होती है एम्परर से, जहाँ पे मिस्टर मिन को ये न्यूज़ मिलती है ना कि ये टेंडर एम्परर को मिल गया है, तो मिस्टर मिन तो हाय बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं। और परिन एंड मीता भी बहुत ज़्यादा हैप्पी होते हैं। देन मिस्टर मिन पूरा परिन की बड़ाई किए जा रहे होते हैं एंड उसे थैंक यू पे थैंक यू बोले जा रहे होते हैं। एंड वो फाइनली परिन की अपॉलोजी भी एक्सेप्ट कर लेते हैं, जैसा कि उन्होंने परिन को प्रॉमिस किया था। तो परिन एंड मीता तो बहुत ही ज़्यादा हैप्पी होते हैं एंड परिन तो इतना ज़्यादा हैप्पी होता है ना कि कुछ पूछो ही मत। एंड वो एकदम स्माइल करते हुए मिस्टर मिन को थैंक यू बोलता है। और इतना हैप्पी तो मैंने परिन को ना पहली बार ही देखा है, बिकॉज हमेशा बेचारा सॉरी सॉरी बोलता रहता है या फिर मीता से मार खाते रहता है। और इधर बेचारी पैम की कुछ ज़्यादा ही कुटाई हो जाती है ना, तो बेचारी वो बेहोश ही हो जाती है। तो मिस्टर तवान अपने बंदों को उसे ठिकाने लगाने का बोल देते हैं, बिकॉज अब पैम उनके किसी काम की नहीं है। और इधर मिस्टर चाको तो इस पे बिलीव ही नहीं हो रहा होता कि वो लोग फिर से हार गए एंड वो सीधा गुस्सा आते हुए मिस्टर तवान के पास पहुंच जाते हैं एंड उन्हें क्वेश्चन करते हैं कि ये कैसे हो सकता है। हाँ तो इस पे मिस्टर तवान उन्हें गुस्साते हुए बताते हैं कि ये सब कुछ ना उस परिन की वजह से हुआ है, अब मैं उसे छोड़ने वाला नहीं हूँ। और बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होते हैं। तो मिस्टर चा तो बहुत ही ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं कि पता नहीं अब मिस्टर तवान परिन के साथ क्या करने वाला है। और बेचारे मिस्टर चा परिन के डैड है ना, तो उन्हें परिन की बहुत ज़्यादा फिक्र हो रही होती है। देन वो फटाक से बाहर जाते हैं एंड परिन को कॉल करते हैं ताकि वो उन्हें मिस्टर तवान के बारे में बता सके, बट भाई साहब परिन तो कॉल उठा ही नहीं रहा होता। तो वो फटाक से उसके ऑफिस पहुंचते हैं, बट परिन तो ऑफिस में होता ही नहीं है। तो अब बेचारे मिस्टर चा कर भी क्या सकते थे, इसलिए वापस श्रीमंता आ जाते हैं। और इधर बेचारे चैन को भी ये पता चल ही जाता है कि उसने जो प्रोजेक्ट फाइल रेडी की थी टेंडर के लिए वो तो मिस्टर चा ने सबमिट की ही नहीं थी, और उसकी जगह पे तो कोई दूसरा ही प्रोजेक्ट फाइल सबमिट की थी, जिसकी बदौलत आज वो टेंडर उन्हें मिल ही नहीं पाया। और वो सीधा गुस्सा आते हुए मिस्टर चा के पास पहुंच जाता है एंड उन्हें क्वेश्चन करने लगता है कि आपने ऐसा कैसे किया, हाँ मुझे बिना पूछे मेरी प्रोजेक्ट फाइल चेंज कर दी, आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं, मैंने अपना बेस्ट किया था, बट नहीं आप तो मुझे हमेशा बच्चा ही समझते हैं, कभी मुझ पर ट्रस्ट नहीं करते, राइट। एंड फलाना ढिमकाना उन्हें सुनाया जा रहा होता है। तो मिस्टर चा उसे कुछ बोल भी नहीं पा रहे होते, बिकॉज उन्हें अच्छे से पता है कि जो सब चैन उन्हें सुना रहा है ना वो डिजर्व करते हैं। बिकॉज अगर वो चैन की प्रोजेक्ट फाइल सबमिट किए होते ना तो मे भी हो सकता था कि वो टेंडर जीत भी जाते, बट नहीं, उन्हें तो परिन पे ज़्यादा बिलीव था ना। देन फिर चैन उन्हें कहता है कि अगर आपको लगता है कि सिर्फ the one and only mister Parin ही आपके लिए वर्क कर सकता है तो फिर मेरी यहाँ क्या ज़रूरत है, हाँ आप उसे ही वापस ले आओ। एंड वो रिजाइन करके और गुस्साते हुए वहाँ से चले जाता है। देन सीन शिफ्ट होता है और हम लोग देखते हैं कि परिन मीता को कहीं लेके जा रहा होता है एंड बहुत हैप्पी होता है। देन मीता उसे पूछती है कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, हाँ तो इस पर परिन उसे कहता है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट के लिए।
जो कि मेरी लाइफ का अभी तक का ना सबसे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है और हम लोग ना साथ में मिलकर उस प्लेस को बहुत ही अच्छे से मैनेज करने वाले हैं और काफ़ी हैप्पी भी होते हैं। तभी हम लोग देखते हैं कि इन दोनों को ना कुछ गुंडे फॉलो कर रहे होते हैं। देन दोनों फाइनली उस प्लेस पे पहुंच जाते हैं। तो परिन मीता को बताता है कि वो इस जगह पे ना एक छोटा सा रेस्टोरेंट ओपन करना चाहता है उनके फ्यूचर के लिए एंड वो इसका नाम ना परिंता रखने वाला है। तो मीता बहुत ही ज़्यादा हैप्पी हो जाती है बिकॉज ये नाम ना परिन और परिमिता को मर्ज करके जो परिन ने निकाला है, तो ऑफकोर्स मीता तो हैप्पी होगी ही ना। देन फिर वो देखती है कि परिन कुछ ज़्यादा ही हैप्पी है, तो वो सोचती है कि चलो क्यों ना परिन को एक और गुड न्यूज़ दे दी जाए। देन वो उसे कहती है कि एक्चुअली मुझे भी तुम्हें कुछ बताना है। तो परिन उसे कहता है कि क्या हाँ। देन फिर मीता उसे जैसे ही ये बताने वाली होती है ना कि वो फिर से प्रेग्नेंट है एंड वो दोनों फिर से पेरेंट्स बनने वाले हैं, तभी उनके ऊपर अटैक हो जाता है बिकॉज वो गुंडे परिन पे गोली चला देते हैं। बट लकीली वो गोली परिन को लग नहीं पाती एंड फिर परिन एंड मीता दोनों वहां से भागने लगते हैं। गुंडे उन्हें फॉलो कर रहे होते हैं और स्टिल फायरिंग किए जा रहे होते हैं। तभी एक गोली सच में परिन को लग जाती है तो परिन वहीं पे गिर जाता है और अब बेचारे वो दोनों भाग तो सकते नहीं थे। देन फिर गुंडे उनके क्लोज आते हैं एंड जैसे ही परिन को एक और गोली मारने वाले होते हैं ना, तभी वहाँ पे कुछ गाँव वाले आ जाते हैं बिकॉज उन्होंने गन फायरिंग का साउंड जो सुन लिया था, तो गुंडों को वहाँ से भागना पड़ता है। और मीता परिन को ऐसी कंडीशन में देख के ना बस रोए जा रही होती है। और फिर सीन सीधा हॉस्पिटल में शिफ्ट होता है जहाँ परिन ऑपरेशन रूम में होता है और मीता बाहर टेंशन में, बिकॉज कहाँ वो परिन को गुड न्यूज़ सुनाने वाली थी और कहाँ ये सारा कांड हो गया। तभी वहाँ पे हॉस्पिटल में ना भी पहुँच जाती है तो मीता बस रोए जा रही होती है एंड वो उसे रोते हुए कहती है कि अब पता नहीं क्या होगा, अगर उसे कुछ भी हो गया ना तो मैं क्या करूँगी, हाँ। एंड बस रोए जा रही होती है और सडनली उसकी भी तबीयत खराब हो जाती है बिकॉज वो प्रेग्नेंट है ना। देन फिर उसे भी हॉस्पिटलाइज किया जाता है और फिर नेक्स्ट डे हम लोग देखते हैं कि जब मीता को होश आता है ना तो वो फटाक से सीधा परिन के पास जाती है। तभी वहाँ पे उसके पेरेंट्स भी पहुँच जाते हैं बिकॉज उन्हें भी सारे कांड के बारे में ना ने पहले ही बता दिया था। देन फिर मीता अपनी मॉम को हक करके रोने लगती है और फिर तभी डॉक्टर ऑपरेशन रूम से बाहर आता है। तो फिर मीता उनसे परिन की कंडीशन के बारे में पूछती है। देन डॉक्टर उन्हें बताता है कि उन्होंने बुलेट तो निकाल दिया है बट परिन का ब्लड लॉस कुछ ज़्यादा ही हो गया है, तो उन्हें अभी ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा और जब तक उसे होश नहीं आ जाता ना तब तक वो कुछ भी नहीं बोल सकते। फिर मीता जाके परिन को मिलती है एंड बहुत ज़्यादा रो रही होती है और बार बार उसे उठने का बोल रही होती है और गलती से उसके मुंह से निकल जाता है कि तुम्हें मेरे एंड हमारे बच्चों के लिए जीना होगा परिन, तुम सुन रहे हो, हमारे बच्चे हैं, तुम ऐसे मर नहीं सकते हो। और ये सब उसके पेरेंट्स भी सुन लेते हैं जो कि ये सुन के एकदम ही शॉक्ड रह जाते हैं। देन ये सीन यहीं पे कट होता है और शिफ्ट होता है नेक्स्ट सीन पे, जहाँ पे हम लोग देखते हैं कि मीता अपने पेरेंट्स को सॉरी बोल रही होती है उनसे ये बच्चों वाले मैटर को छुपाने के लिए एंड उसकी आंट भी, बिकॉज ये आइडिया तो उन्हीं का था ना। देन फिर मीता सभी को बताती है कि इसमें आंटी बाओ की कोई गलती नहीं है, बस उन्होंने मेरी हेल्प की, अगर वो ऐसा नहीं करती ना तो पक्का मैं अपने साथ कुछ गलत कर लेती, बिकॉज मुझ में हिम्मत ही नहीं थी कि मैं आपको अपना फेस दिखा सकूँ, मैंने आपको बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट किया है। एंड वो रोए जा रही होती है। देन फिर उसकी मॉम उसे हक करती है एंड कहती है कि इट्स ओके बेटा, कोई बात नहीं, बिकॉज उन्हें अच्छे से पता है कि मीता ने कितना कुछ झेला होगा। देन फिर मीता अपने पेरेंट्स को एक और जोरदार झटका देती है ये बता के कि वो फिर से प्रेग्नेंट है एंड ये बेबी भी परिन का है। तो मिस्टर मिन तो और भी ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं और सीन कट होता है। और नेक्स्ट सीन में हम लोग देखते हैं कि मिस्टर तवान अपने एक बंदे को जोरदार थप्पड़ लगाते हैं और बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहे होते हैं बिकॉज परिन पे जो अटैक हुआ है ना वो इन्होंने ही तो करवाया है। बट जो बंदे ये हायर किए थे ना वो परिन को मारने में फेल हो गए और पुलिस ने भी उन्हें अरेस्ट कर लिया है। तो ऑफकोर्स बंदा तो गुस्सा आएगा ही ना। और फिर सीन शिफ्ट होता है हॉस्पिटल में, जहाँ हम लोग देखते हैं कि मीता परिन की देखभाल कर रही होती है एंड उसके बाजू में ही बैठी होती है। तभी परिन को होश आ जाता है तो मीता बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाती है। देन फिर परिन उसे पूछता है कि तुम ठीक हो ना, तो इस पर मीता उसे कहती है कि हाँ मैं और तुम्हारा बेबी दोनों सेफ हैं। तो बेचारे परिन को लगा कि शायद मीता निक और रीना की बात कर रही है, तो वो उसे कहता है कि क्या बच्चे भी यहाँ पे हैं, मुझे उन्हें मिलना है। तो यहाँ पे मीता उसे बताती है कि नहीं, निक और रीना के अलावा एक और बेबी उनकी लाइफ में आने वाला है, वो टू मंथ PREGNANT है। तो ये सुन के परिन बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज एंड शॉक हो जाता है बिकॉज उसे इसके बारे में अभी तक कुछ पता ही नहीं था और वो बहुत ज़्यादा हैप्पी भी होता है बिकॉज वो फिर से डैड जो बनने वाला है। देन फिर मीता उसे कहती है कि इसके बाद ना हमारी फैमिली एकदम कंप्लीट हो जाएगी, जैसा कि तुमने ड्रीम देखा था। एंड वो यहाँ पे पहली बार परिन को आई लव यू भी बोलती है बिकॉज उसे अब पता चल गया है कि वो परिन को कितना ज़्यादा प्यार करती है एंड उसे बिल्कुल भी नहीं खो सकती। तो परिन भी मीता को आई लव यू टू बोलता है एंड बहुत ही ज़्यादा क्यूट एंड इमोशनल सीन होता है यार सच में। देन सीन श्रीमंता में शिफ्ट होता है और हम लोग चैन को देखते हैं जो कि रिजाइन करने के बाद ना कंपनी अपना सामान लेने के लिए आया होता है। तो उसकी मॉम उसे रोके जा रही होती हैं बट वो मान ही नहीं रहा होता। देन तभी मिस्टर चा भी उसे रोकने लगते हैं एंड कहते हैं कि ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए किया, तुम ऐसे नहीं जा सकते हो। तो इस पर चैन उन्हें कहता है कि अगर ये सब आपने मेरे लिए किया होता ना तो आपको मुझ पर ट्रस्ट होता, बट नहीं, आप मुझ पर कभी ट्रस्ट नहीं कर सकते और अब मैं भी खुद को प्रूफ कर करके ना थक चुका हूँ। तभी वहाँ पे पुलिस भी पहुँच जाती है एंड वो कहती है कि आपने परिन को शूट करवाने की कोशिश की है तो मिस्टर चा को पुलिस स्टेशन चलना होगा। तो सभी लोग तो एकदम शॉक्ड ही हो जाते हैं कि हैं परिन को किसने शूट कर दिया। तभी वो ऑफिसर उन्हें बताता है कि जो बंदे अरेस्ट हुए हैं ना उन्होंने आप ही का नाम लिया है कि मिस्टर चा ने ही उन्हें हायर किया था परिन को शूट करने के लिए। तो ये सुन के तो मिस्टर चा और भी ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं। देन वो उन्हें कहते हैं कि नहीं मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया और मैं क्यों उसे शूट करवाऊंगा, बट पुलिस वाले उस पर बिलीव ही नहीं कर रहे होते। देन तभी गलती से उनके मुंह से निकल जाता है कि अरे भाई मैं उसे क्यों शूट करूंगा, हाँ वो मेरा खुद का बेटा है और कोई बाप अपने बेटे को कैसे मार सकता है। हाँ तो ये सुन के चैन और उसकी मॉम तो एकदम पूरा शॉक्ड ही हो जाते हैं। देन तभी चैन की मॉम उन्हें क्वेश्चन करती है कि क्या हाँ तुमने अभी क्या बोला, तो वो उन्हें बताते हैं कि हाँ परिन मेरा ही बेटा है तो मैं उसे क्यों मरवाऊंगा, हाँ मैं ऐसा करने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकता। तो ये सब सुन के तो बेचारा चैन एंड उसकी मॉम बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड रह जाते हैं। और फिर चैन की मॉम मिस्टर चा को अच्छे से सुनाने लगती हैं एंड कहती हैं कि ओह नो वंडर, तभी तुम उसे हमेशा प्रोटेक्ट करते थे। हाँ तुम्हारा और कहाँ कहाँ चक्कर चल रहा है, तुम्हारी और कितनी ज़्यादा मिस्ट्रेस है, तुम कब से मुझे चीट कर रहे हो, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, I am going to kill you right now you ungrateful person. And वो उन्हें मारने लगती हैं और बहुत ज़्यादा गुस्साए जा रही होती हैं। देन फिर चैन अपनी मॉम को रोकता है और फिर पुलिस वाले मिस्टर चा को वहाँ से लेके जाने लगते हैं। फिर चैन मिस्टर चा को क्वेश्चन करता है कि आपने हमारे साथ ऐसा क्यों किया। हाँ तो मिस्टर चा उसे बस सॉरी बोल देते हैं बिकॉज वो इसके अलावा और तो कुछ कर नहीं सकते। बट अब इस सॉरी का वो लोग क्या करें, अचार डालें। हाँ और इधर सीन शिफ्ट होता है हॉस्पिटल में, जहाँ हम लोग देखते हैं कि परिन सभी को सॉरी बोल रहा होता है।
बिकॉज अगर वो उस रात अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखता ना तो मीता को इतना ज़्यादा सफ़र नहीं करना पड़ता। तो इस पे मीता उसे कहती कि नहीं, गलती मेरी भी है, तुमने मुझे कितनी बार सॉरी बोला, मेरे लिए कितना कुछ किया, तुम तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेने के लिए भी रेडी थे, बट मैं ही थी जो तुम पे हमेशा गुस्सा करती रही। दोनों एक दूसरे को प्रोटेक्ट करने में लगे होते हैं। तो मिस्टर मेन उन्हें कहते हैं कि ठीक है, मैंने भी तुम्हें माफ़ कर दिया। तो सभी लोग बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाते हैं। देन फिर आंटी बाओ उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट बोलती है और फिर नेक्स्ट डे हम लोग देखते हैं कि बच्चे परिन को मिलने के लिए आते हैं। तो परिन उन्हें मिलकर बहुत ज़्यादा हैप्पी होता है। देन वो उन्हें कहता है कि आपको याद है कि आपने मुझे बोला था कि मैं आपकी प्रिंसेस मीता का ख्याल रखूँ, पर अब मैं ना प्रिंस नहीं बनना चाहता, आपका डैड बनना चाहता हूँ, तो क्या आप मुझे अपना डैड कह के बुलाओगे? तो इस पर दोनों बच्चे उसे एक साथ डैड कह के बुलाते हैं। तो परिन बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। देन फिर आंटी बाओ भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती हैं एंड वो बच्चों को बता देती हैं कि परिन और मीता ही तुम्हारे रियल पेरेंट्स हैं। तो ये सुन के बच्चे तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और फिर वो परिन को डैड एंड मीता को मॉम बोलने लगते हैं। तो बच्चों के मुँह से पहली बार मॉम डैड सुन के ना परिन और मीता तो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, बिकॉज अभी तक बच्चे उन्हें बस परिन और मीता कह के ही बुलाते थे। और सच में ये सीन भी ना कुछ ज़्यादा ही इमोशनल होता है। और इधर हम लोग मिस्टर चा को देखते हैं जो कि पुलिस स्टेशन में होते हैं और ऑफिसर को ये बता रहे होते हैं कि उन्होंने परिन पे कोई अटैक वटैक नहीं करवाया है एंड वो गुंडे झूठ बोल रहे हैं बिकॉज वो गुंडे ना मिस्टर तवान के हैं और मिस्टर तवान ने मुझे खुद बोला था कि वो परिन को ऐसे नहीं छोड़ने वाला, बिकॉज तब उसे पता नहीं था ना कि वो मेरा बेटा है और मिस्टर तवान ने ही परिन पे अटैक करवाया है। एंड सीन हॉस्पिटल में फिर से शिफ्ट होता है और हम लोग देखते हैं कि परिन मीता को थैंक यू बोल रहा होता है उसके बच्चों की इतनी अच्छी केयर करने के लिए एंड उसे उसकी लाइफ का बेस्ट गिफ्ट देने के लिए, और उसे कहता है कि आई एम सॉरी उस रात के लिए जो मैंने तुम्हारे साथ गलत किया, बट उस रात के बाद ना मैं तुम्हें कभी नहीं भूल पाया, एक सेकंड के लिए भी नहीं, मैंने तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस किया। और बहुत ज़्यादा इमोशनल डायलॉग बाजी मारने लगता है यार। देन फिर मीता के फोरहेड पे किस करता है और ये वाला सीन भी ना कुछ ज़्यादा ही इमोशनल होता है बिकॉज अब ड्रामा एंड होने वाला है ना, तो गिले शिकवे तो दूर होंगे ही। फिर नेक्स्ट डे हम लोग देखते हैं कि परिन की मॉम भी हॉस्पिटल पहुंच चुकी होती हैं बिकॉज उन्हें ना परिन के बारे में सब कुछ पता चल चुका था और वो परिन का ख्याल रख रही होती हैं, उसे ठुसा ठुसा के फ्रूट्स खिला रही होती हैं ताकि वो जल्दी से ठीक हो जाए। तभी वहाँ पे चैन और चैन की मॉम भी पहुँच जाते हैं और चैन की मॉम तो उन पे इतना ज़्यादा गुस्साई हुई होती है ना कि वो खींच के परिन की मॉम को एक थप्पड़ लगा देती हैं। तो चैन फटाक से उन्हें पकड़ता है और कहता है कि मॉम आप तो यहाँ पे बात करने के लिए आई थी ना, ये सब करने के लिए थोड़े ही। तो उसकी मॉम उसे कहती है कि नहीं मैंने तुम्हें झूठ बोला था, मैं यही सब करने के लिए आई थी। एंड वो उन्हें अच्छे से सुनाने लगती हैं। देन वो उन्हें कहती हैं कि ये सब तुम दोनों ने मिलकर किया है ना, मुझे बेवकूफ़ बनाया, तुमने मेरे हस्बैंड के साथ रिलेशनशिप कैसे रखी, हाँ यू बिच, तुम बस उसकी मिस्ट्रेस हो एंड फलाना ढिमकाना उन्हें बोले जा रही होती हैं। और बेचारा चैन उन्हें रोके जा रहा होता है पर वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होती हैं एंड वो फिर से परिन की मॉम को थप्पड़ मारने वाली होती हैं, बट इस बार परिन बीच में आ जाता है एंड वो थप्पड़ उन्हें पड़ जाता है। तो बेचारी परिन की मॉम उनसे पूरा सॉरी सॉरी बोलने लगती है। तो परिन अपनी मॉम को ऐसे देखता है ना तो उसे चैन की मॉम पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। देन वो उन्हें गुस्साते हुए कहता है कि आपको इसका कोई राइट्स नहीं है, आप मेरी मॉम के साथ ऐसे बात नहीं कर सकती हो।
बट चैन की मॉम तो उसका कहाँ सुनने वाली थी हाँ एंड वो उनसे कैट फाइट करने लगती हैं। बट तभी वहाँ पे मिस्टर चा भी पहुँच जाते हैं एंड वो चैन की मॉम को रोकने लगते हैं। और फिर मिस्टर चा को भी एक थप्पड़ पड़ जाता है। देन चैन की मॉम उन्हें कहती है कि तुम इससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हो ना राइट तो अब मेरा तुम्हारे साथ कोई रिलेशनशिप नहीं है। तुमने क्या सोचा था कि तुम श्रीमंता में परिन को चैन की जगह दे दोगे? कभी नहीं you gold diggers and etcetera etcetera उन्हें बोले जा रही होती हैं। तो इस पर परिन उन्हें बताता है कि मिस्टर चा बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश इंसान है। उन्होंने कभी मेरे और मॉम के बारे में नहीं सोचा। और ये सब कुछ ना इन्होंने बस आपके लिए किया एंड ऐसा सेल्फिश इंसान मेरा डैड कभी नहीं हो सकता। तो पर इनके मुँह से अपने लिए इतनी ज़्यादा हेटफुल बातें सुन के ना मिस्टर चा को बहुत ज़्यादा बुरा लग जाता है और ये हाई वोल्टेज ड्रामा चल ही रहा होता है, तभी वहाँ पे मीता एंड उसकी फैमिली भी पहुँच जाती है। हाँ बस इन्हीं की तो कमी थी। तभी बच्चे पर इनको डैड डैड कह के बुलाने लगते हैं एंड उसके पास चले जाते हैं। तो मिस्टर चा तो एकदम शॉक्ड ही हो जाते हैं एंड वो पर इनको क्वेश्चन करते हैं कि क्या ये दोनों तुम्हारे बच्चे हैं हाँ? मेरे नाती पोते। तो ये सुन के मिस्टर मिन बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं एंड वो उन्हें क्वेश्चन करते हैं कि ये तुम क्या बोल रहे हो हाँ? बट तभी चैन की मॉम बीच में टपक पड़ती है एंड वो सभी लोगों को बता देती हैं कि परिन ना मिस्टर चा का ही बेटा है, उन्होंने सबसे झूठ बोला। तो ये सुन के तो सभी लोग एकदम शॉक्ड ही हो जाते हैं कि लाइक हैं? और बेचारा परिन भी बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है बिकॉज़ उसने थोड़ी सोचा था कि ये सब कुछ ऐसे हो जाएगा। और अब पता नहीं बेचारा क्या करने वाला है बट ये वाला पार्ट ना यहीं पे कंप्लीट हो जाता है। Then see you for the next video sayonara bye bye.